ଯେତେବେଳେ ଗତକାଲି ପ୍ରଧାନମନ୍ତ୍ରୀ ବା କେନ୍ଦ୍ର ସରକାର ଘୋଷଣା କଲେ ଯେ ମେ ଏକରୁ ଅଠର ବର୍ଷର ଉର୍ଦ୍ଧ୍ୱ ଲୋକଙ୍କୁ ଟୀକା ଦିଆଯିବ, ଇଏ ବର୍ତ୍ତମାନ ସମୟରେ ଯେତେବେଳେ ଖବର ଆସୁଛି ସମସ୍ତଙ୍କ ମନରେ ଖୁସିର ଲହର ଆସୁଛି। ଆମେ ସମ୍ବଲପୁର ଗୋଟେ ପରିବାର ଅଛୁ, ଯେଉଁମାନେ ଅଠର ବର୍ଷର ଉର୍ଦ୍ଧ୍ୱ ଅଛନ୍ତି ଯୁବକ ଯୁବତୀ, ତାଙ୍କର ମଧ୍ୟ ପ୍ରତିକ୍ରିୟା ରଖିବା, ସେମାନେ ଇଏ ନିଷ୍ପତ୍ତିକୁ କେମିତି ଦେଖନ୍ତି। हम देखते हैं अभी कि कल मोदी जी ने, कल सेंट्रल गवर्नमेंट ने डिक्लेयर किया है कि एक मई से अठारह साल के ऊर्ध्व लोगों को टीका देंगे। ये डिसीजन को आप कैसे देखते हैं?
अब जैसे कि कॉलेज वगैरह भी स्टार्ट हो गए थे तो काफ़ी लोगों को हो चुका था ऑलरेडी कोरोना, तो ये हमें काफ़ी अच्छा फील हो रहा है कि इन्होंने हमारे लिए वैक्सीन एटलीस्ट निकाल दिए कि अब हम अ, अभी फ़िलहाल तो एक मई तक लॉकडाउन है, हो सकता है उसके वैक्सीन लगने के बाद हालत हम कुछ ठीक हो सकते हैं और फिर हमारे कॉलेज वगैरह सब खुल सकते हैं।
हम देखते हैं कि पहले साठ वर्ष, उसके बाद पैंतालीस, अभी अठारह वर्ष से ज़्यादा लोगों को टीका दिया, दिया जाएगा। ये डिसीजन का आप कैसे देखते हैं? आप भी जो आप, आपको तो अठारह साल से ज़्यादा होगा।
तो क्या है, रिस्क ओल्ड एज में लोगों को रिस्क ज़्यादा रहता है, बीमारी भी ज़्यादा रहता है। और अ, अभी जो पहले लास्ट ईयर जब कोरोना हो रहा था तब यंग लोगों को ज़्यादा कोरोना का रिस्क था नहीं, कम था। तो अभी अभी जब कोरोना, अभी जब सेकेंड वेव हो रहा है, जो बच्चों को भी हो रहा है और यंग एज को भी हो रहा है, यंग एज में मोर्टेलिटी रेट भी ज़्यादा है, तो अभी जो हम एक्सपैंड कर रहे हैं बहुत अच्छी बात है। और हमारा जो सप्लाई है, प्रोडक्शन है, वो भी बढ़ रहा है उसके साथ, और पॉपुलेशन को ज़्यादा कवर करेंगे क्योंकि यंग पॉपुलेशन तो बाहर भी रहता है, ज़्यादा काम करने के लिए भी निकलता है, और उनको भी वैक्सीन लगेगा तो फिर ओवरऑल सब स्प्रेड भी कम रहेगा। तो बहुत अच्छी चीज़ है।
कितना सुरक्षित रहते रहेंगे हम अभी तो टीका
और वैक्सीन सबको लगाना चाहिए। लोग सोचते हैं कि वैक्सीन नहीं लगाएंगे, वैक्सीन अभी लगेगा, यंग लोग लगाएंगे तो यंग लोग तो घर में डिसीजन लेते हैं आजकल, तो यंग लोग वैक्सीन लगाएंगे तो साथ में अपने बड़े लोगों को भी लेकर जाएंगे और वो लोग भी आ, वो लोग भी वैक्सीन लगाएंगे, है ना। यंग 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 लोग अपने घर में बड़े लोग बोलते हैं अरे हम अकेले कैसे जाएंगे, अब यंग लोग को भी लग रहा होगा तो यंग लोग अपने साथ बड़े लोगों को भी लेकर जाएंगे, पूरा फैमिली एक साथ जाके लगा कर आएगा। इससे क्या होगा, सेवेंटी एटी परसेंट पॉपुलेशन हमारा अगर वैक्सीनेटेड हो जाएगा तो फिर हमको पता है कि कोरोना ख़त्म हो जाएगा, हाँ पूरा सेफ्टी हो जाएगा फिर।